Hello everybody, we are back again with the new video और आज हम पढ़ेंगे class 12 flamingo की पोएट्री सेक्शन का चैप्टर थर्ड, जिसका नेम है keeping quiet एंड जिसके पोएट हैं pablo neruda। वो इस पोएम में हम लोगों को एक मैसेज देते हैं कि कैसे हमें अपना सोल इंस्पेक्शन करना चाहिए, जिससे कि हम जितनी भी कास्ट, क्रीड, ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज़ और ऐसी और भी जो रेस्ट्रिक्शंस हैं उनसे कैसे छुटकारा पा सकते हैं। वो हमें बताते हैं कि कैसे हमें सेल्फ अपने आप को ग्रो करना चाहिए और हमें दूसरों के अंदर फॉल्ट्स नहीं निकालने चाहिए। पोएट बताते हैं कि कैसे हम लोगों को बहुत ज़्यादा नीड है मेडिटेशन की, जिससे कि हम जितना भी वर्ल्ड में हेट्रेड है, जितनी भी नेगेटिव फीलिंग्स हैं, उन सबको हम कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो इस पोएम को हम स्टेंजा वाइज पढ़ेंगे एंड then उनके क्वेश्चन आंसर करेंगे, जैसे कि एग्ज़ाम पैटर्न में आते हैं। एग्ज़ाम पैटर्न में आपको एक पैराग्राफ दे देंगे जिसके अंदर से थ्री फोर क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे एंड then आपको उनको सॉल्व करना होगा। तो हम स्टेंजा के बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही करेंगे। तो स्टेंजा वन में पोएट हमें बताते हैं कि वो ट्वेल्व तक काउंट करेंगे और हम सबको उस टाइम पर स्टिल रहना है, मतलब कि बिल्कुल मोशनलेस रहना है और हमें बिल्कुल भी बात नहीं करनी है, बिल्कुल क्वाइट रहना है, साइलेंट रहना है। तो इस पैराग्राफ में एक वर्ड आता है साइलेंट, जिसका मतलब है कि हमें किसी भी लैंग्वेज, वर्ल्ड में बहुत सारी लैंग्वेजेस होती हैं, हमें किसी भी लैंग्वेज में कोई भी बात नहीं करनी है और हमें कोई भी बॉडी मूवमेंट भी नहीं करना है। लाइक हम आर्म मूवमेंट करते हैं, लेग मूवमेंट करते हैं, हमें वो भी नहीं करना है। उसके बाद बात आती है ट्वेल्व। तो ट्वेल्व के यहाँ पर दो मतलब हो सकते हैं। एक मतलब तो ये है कि एक ईयर में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं और एक मतलब ये है कि जो क्लॉक का फेस होता है उस पर हम ट्वेल्व आवर्स तक काउंट करते हैं। तो अब बात करेंगे हम इस स्टेंजा के क्वेश्चन आंसर्स की। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what does the poet appeal for? Poet ने हमसे क्या मांगा था, किस चीज़ के लिए अपील की थी? इस क्वेश्चन का आंसर होगा that poet appeals us for the peace. Poet ने हमसे शांति मांगी थी और हारमोनी मांगी थी अर्थ के ऊपर। तो सेकंड क्वेश्चन है, why does the poet ask us to count twelve? Poet ने हमें ट्वेल्व तक काउंट करने के लिए क्यों बोला था? ट्वेल्व यहाँ पर दो चीज़ें रिप्रेजेंट कर रहा है, या तो वन ईयर जिसके ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, या फिर एक क्लॉक जिसमें, जिसमें हम ट्वेल्व आवर्स काउंट करते हैं। तो पोएट चाहते हैं कि जब तक ये ट्वेल्व मंथ्स या फिर ट्वेल्व आवर्स कंप्लीट ना हो तब तक हम सभी लोग स्टिल रहें, क्वाइट रहें और बिल्कुल मोशनलेस रहें। तो इसलिए पोएट हमें बोलते हैं कि हम ट्वेल्व तक काउंट करें। Now third question, why does he ask us to keep still? उन्होंने हमें स्टिल रहने के लिए क्यों बोला था? उन्होंने हमें स्टिल रहने के लिए इसलिए बोला था क्योंकि जो भी हमारे मोमेंट्स होते हैं, जितने भी हम बॉडी मोमेंट्स करते हैं, हम बोलते हैं, आर्म मोमेंट करते हैं, लेग मोमेंट करते हैं, उनसे बहुत ज़्यादा अशांति फैलती है पूरे वर्ल्ड में। और अगर हम यही मोमेंट्स नहीं करेंगे तो पूरे वर्ल्ड में एक पूरी अच्छी सी शांति होगी। तो इसलिए उन्होंने हमें स्टिल रहने के लिए बोला था।
तो अब हम पढ़ेंगे स्टैंजा नंबर टू, जिसमें पोएट हमें बोलते हैं कि ये पूरा टाइम जिसमें हम बिल्कुल शांत रहेंगे, बिल्कुल मोशनलेस रहेंगे, ये कितना ज़्यादा एक्साइटेड होगा, जहाँ पर बिल्कुल भी शोर नहीं होगा, मशीन्स आवाज़ें नहीं करेंगी, तो ये कितना ज़्यादा स्टिल होगा और कितना ज़्यादा अनयूजुअल होगा। वो बताते हैं कि हम इस अनयूजुअल टाइम को एक साथ होकर अच्छे से इसको फेस करेंगे और ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होगा। तो अब बात करेंगे हम इस पैराग्राफ की क्वेश्चन आंसर्स की। तो इस पैराग्राफ का फर्स्ट क्वेश्चन है name the poet and poem. तो पोएट का नेम है pablo neruda एंड पोएम का नेम है keeping quiet. Second question is what kind of moment will it be, मतलब कि वो कैसा मोमेंट होगा जब सब कुछ शांत होगा। तो ये हमने अभी डिस्कस करा है कि वो मोमेंट बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होगा और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होगा। Now third question is what kind of a feeling would this exotic moment evoke. यहाँ पर एग्जॉटिक मोमेंट हमने उसी मोमेंट को बोला है जहाँ पर हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल मोमेंट होगा वो। तो ये हमें अच्छे से पता है कि ये मोमेंट हमारे अंदर एक बहुत ज़्यादा पीसफुल फीलिंग एंड बहुत ज़्यादा हैप्पी फीलिंग इवॉक करेगा और जितनी भी हमारी नेगेटिव फीलिंग्स होंगी, जितना भी हम सैड होंगे, वो हमारे अंदर से बिल्कुल चला जाएगा। अब बात करते हैं स्टैंजा नंबर थर्ड की, जिसमें सबसे पहले पोएट प्लीज़ करते हैं फिशरमैन से, जो कि सी के आसपास बैठते हैं और हंट करते हैं वेल्स को। वो उनको मना करते हैं कि कुछ टाइम के लिए आप रुक जाइए और फिशेस को हंट मत करिए। उसके बाद जो लोग होते हैं जो सी से सॉल्ट निकालते हैं, वो उनसे अर्ज करते हैं कि आप कुछ टाइम के लिए सॉल्ट मत निकालिए, आप कुछ टाइम के लिए रुक जाइए, क्योंकि सॉल्ट निकालते वक्त उनके हाथ बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, उनको काफ़ी इंजरी हो जाती है, हाथ फट जाते हैं उनके, जिससे कि उनको काफ़ी पेन होता है। तो वो उनको बोलते हैं कि आप कुछ टाइम के लिए रुक जाइए और अपने इन हाथों का इलाज कराइए। अब हम बात करेंगे इस पैराग्राफ के क्वेश्चंस की। So first question is what harm do the fisherman do and why do salt gatherers hands hurt. तो इस क्वेश्चन का आंसर बहुत ज़्यादा इजी है एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो जो फिशरमैन्स थे वो वेल्स को किल करते थे, जिससे हमें डर था कि वो एक्सटिंक्ट ना हो जाए। एक्सटिंक्ट मतलब कि बिल्कुल भी ख़त्म ना हो जाए उनकी स्पेशीज़। एंड सेकंड ये था कि जो सोल्ट गैदरर्स थे, मतलब कि जो सी में से सॉल्ट निकालते थे, उनके हाथ काफ़ी रफ़ हो चुके थे, काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुके थे, तो उनको इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा हर्ट होता था। अब हम बात करेंगे स्टैंजा नंबर फोर की, जिसमें पोएट प्लीज़ करते हैं उन लोगों से जो कि वॉर में फ़ाइट करते हैं। वो उनको मना करते हैं कि आप कुछ टाइम के लिए रुक जाइए, ये वॉर्स रोक दीजिए, क्योंकि आप इसमें बहुत ज़्यादा पॉइजनस गैसेस का यूज़ करते हो, आर्म्स एंड एम्यूनिशंस का यूज़ करते हो, जिससे कि आप एक मैन काइंड, एक ह्यूमन काइंड को डिस्ट्रॉय कर रहे हो।
वो उनको बोलते हैं कि आप पर्टिकुलरली एक अपोनेंट के साथ वॉर नहीं लड़ रहे हो, आप पूरे इन्वायरमेंट के साथ ये वॉर लड़ रहे हो और पूरे इन्वायरमेंट को आप ख़राब कर रहे हो। वो उनसे अर्ज करते हैं कि आप थोड़ी देर के लिए रुक जाइए, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए और ये जो आर्मी के कपड़े आपने पहने हुए हैं इनको चेंज कर कर आप कैजुअल क्लोथ्स पहन लीजिए। कैजुअल क्लोथ्स वो होते हैं जो कि हम अपने घर पर यूज़ करते हैं। सो, अब हम डिस्कस करेंगे इसके question answer. So first question है what are the green wars. Green wars यहाँ पर ये रेफ़र कर रही हैं जो वॉर्स इन्वायरमेंट को ख़राब करती हैं, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन करती हैं, उन वॉर्स को हम यहाँ पर बोलते हैं ग्रीन वॉर्स, जो कि ह्यूमंस के माइंडलेस एक्टिविटीज़ की वजह से हो रहा है। Next question is what are the kinds of wars mentioned in the above lines. तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि there are three types of wars which poet mentioned. First is green wars. Green wars जहाँ पर हम इन्वायरमेंट को डिस्ट्रॉय करते हैं। Second is wars with gas, जहाँ पर हम गैसेस का यूज़ करते हैं। And third one is wars with fire, जहाँ पर हम एक दूसरे को किल करते हैं, like human beings human beings को किल करते हैं with the help of some biological and nuclear weapons like bombs. Now third question is how would the war affect our life, कि वॉर का हमारी लाइफ पर क्या अफेक्ट पड़ता है। तो it is not about the death of thousand of innocent people, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग मर जाते हैं। It is all about that कोई भी नहीं जीतता है उसमें, सब के सब मर जाते हैं और जब कोई बचेगा नहीं तो ये तो बहुत ज़्यादा गलत इम्पैक्ट हमारी लाइफ पर डालती है। तो अब हम बात करेंगे लास्ट एंड फिफ्थ स्टेंजा की, जिसमें पोएट सबसे प्लीज़ तो करते हैं, सबको एडवाइस तो देते हैं साइलेंट रहने की, लेकिन यहाँ पर साइलेंट का मतलब बिल्कुल टोटल इनएक्टिविटी नहीं है, क्योंकि टोटल इनएक्टिविटी का मतलब डेथ होता है और यहाँ पर वो डेथ की बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर साइलेंट का मतलब है कि जितना भी हमारा बिजी शेड्यूल है जो कि हम फ्यूचर में सक्सेस पाने के लिए कर रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा दौड़ भाग करते हैं, इतना ज़्यादा काम करते हैं, हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो वो चाहते हैं कि हमारी जो ये बिज़ी लाइफ है, हम ये जितना भी हमारे ऊपर प्रेशर है हम इसको साइड में रखें, थोड़ी देर रेस्ट करें, क्योंकि कभी-कभी कुछ ना भी करना बहुत ज़्यादा एडवांटेज दे जाता है। अब बात करेंगे इस पैराग्राफ के क्वेश्चंस की। So first question is what does the poet mean by inactivity. तो यहाँ पर इनएक्टिविटी का मतलब है कि एक पीरियड ऑफ टोटल साइलेंस, एक ऐसा पीरियड जिसमें बिल्कुल साइलेंस हो, ना तो हम कोई वर्क करेंगे और ना ही कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे। Now talking about the second question, how is inactivity different from death. Death से इनएक्टिविटी कैसे डिफरेंट है? जैसे मैंने आपको भी बताया था, लाइक इनएक्टिविटी का मतलब होता है कुछ टाइम के लिए साइलेंट, कुछ फ्यू सेकंड्स के लिए साइलेंट रहना, और डेथ का मतलब होता है कि हमेशा के लिए साइलेंट रहना। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि इनएक्टिविटी डिफरेंट क्यों है डेथ से।
Now third question is what make us sad and what are we single minded about. तो यहाँ पर हम सिंगल माइंडेड क्यों हैं? क्योंकि हम एक ही चीज़ के बारे में सोचते हैं, हम अपने खाली फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, अपनी सक्सेस के बारे में सोचते हैं और हमारा एक ही चीज़ पर फोकस होता है जो कि हमारे एम्बिशंस, हमारे गोल्स। तो इन सब से हमें थोड़ा हटना होगा और अपनी लाइफ को थोड़ा रेस्ट देना होगा। And the last question is what does the poet mean by to have no truck with death. तो यहाँ पर पोएट हमें बताते हैं कि मेरा, कि मैंने डेथ के लिए कुछ नहीं बोला है, मेरा डेथ से कोई लेना देना नहीं है, मैंने एंड ऑफ द लाइफ की बात नहीं करी है, मैंने बस एक चीज़ बोली है कि आप कुछ सेकंड्स के लिए साइलेंट रहें, मैंने आपको हमेशा साइलेंट रहने के लिए नहीं बोला है। तो ये चैप्टर हमारे यहीं पर फिनिश हो जाता है और डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे तो आप उनको पढ़ सकते हैं। I hope you like the video. Thank you so much.